Hello guys, today we will solve question number 4 of XSI 3.2. So let's start. So the question is, if A is equal to, A दे रखा है, B गिवन है, अपने को C गिवन है, then compute A plus B and B minus C. And also verify that A plus B minus C is equal to A plus B minus C. ठीक है? यह verify करना है, यह अपने को compute करना है. तो सबसे पहले compute कर लेते हैं, अपने A plus B. ठीक है? दोनों की value रख देते हैं, A plus B की. तो A की value क्या है? 1, 2, minus 3, 5, 0, 2, 1, minus 1, 1. ठीक है? प्लस B की value रख देते हैं. B की value क्या है? 3, minus 1, 2, 4, 2, 5, 2, 0, 3. ठीक है? सिंप्ली अपने को add करना है. थोड़ असस मैं sort में करूंगा, ठीक है? डायरेक्ट एड कर रहा हूं, बस लिखने रहा हूं. वैसे 1 plus 3 लिखना पड़ेगा, यहां पर मैं डायरेक्ट एड कर लिख रहा हूं. ठीक है? 1 plus 3. कितन लिखना देता हूं, 2 plus minus 1, ऐसे लिखना पड़ेगा, तो यह जो sign बचेगा अपने को, plus into minus, क्या होता है? minus होता है, तो 2 minus 1 बचेगा, only क्या बचेगा? 1. यह minus 3 है, plus 2 है, क्या बचेगा? minus का 1. 5 plus 4 है, 9, 0 plus 2 है, 2, 2 plus 5 है, 7. ओके, तो 1 plus 2, 3, तो यह minus 1 plus 0, तो minus का 1 ही रह और 1 plus 3, क्या है, 4, ओके, अब निकान नहीं है, अपने को, B minus C, value रख दो चलो, B की value क्या है, यह रही, 3 minus 1, 2, 4, 2, 5, और क्या है बोलो, 2, 0, 3, minus C की value, यह है, तो लिखो, 4, 1, 2, 0, 0, 3, 2, 1, minus 2, 3, ठीक है, चलो, इसको लिखे देता हूं, क्योंकि confusion होगा तो चलो, लिखे देता हूं, तो 3, minus 4, ठीक है, minus 1, minus, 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 minus 1, minus 1, ठीक है, 2, minus 2, तो 4, minus 0, 2, minus 3, 5, minus 2, 2, minus 1, और 0, minus, minus 2, ठीक है, फिर आया, 3, minus 3, ठीक है, तो अब लिखे देता हूं, मैं इसको solve करके, क्या हैगा, 3, minus 4, minus 1, minus 1, minus 1, क्या हैगा, minus 2, 2, minus 2, तो 0, होई जाता है, ठीक है, 4, minus 0, 4 ये बचेगा, 2, minus 3, minus 1, 5, minus 2, 3, 2, minus 1, 1, और ये क्या sign बनेगा, plus का 2, और ये 3, minus 3, 0, ठीक है, तो अपनी दो value निकल सुखी है, a, plus b, और b, minus c, ठीक है, अब अपन करते हैं, verify करना है, तो ये left hand side, और right hand side को अपने को equal लाना पड़ेगा, ठीक है, तो फिर क्या करेंगे, a, plus, b, minus, c, ठीक है, value रखो चलो, a की value ये रही, 1, 2, minus 3, 5, 0, 2, 1, minus 1, 1, ठीक है, ये है अपनी left hand side, जो अपने को proof करना है, वो, so करना है, verify करना है, उसकी, ठीक है, a, plus, b, minus, c, और अपने, b, minus, c, तो निकाले लिया, क्या आया, वो आया, minus 1, minus 2, 0, 4, minus 1, 3, 1, 2, 0, ये वाला लिखा है, b, minus, c, की value यहाँ, ठीक है, चलो, अब एड़े कर देते हैं, direct कर रहा हूँ, ठीक है, 1, और minus 1, क्या बनेगा, 0, 2, plus, minus 2, 0, बनेगा, minus 3, plus 0, minus 3, 5, और 4, कितना आया, 9, 0, minus 1, आएगा, 2, plus 3, 5, आएगा, 1, plus 1, 2, आएगा, minus 1, और plus का 2 है, तो plus का 1 बचेगा, और 1, plus 0, 1 बचेगा, ठीक है, यह अपना आगया, a plus b minus c आगया, ठीक है, अब क्या निकालते हैं, राइट हैंड साइड देखो क्या है, a plus b minus c, ठीक है, तो राइट हैंड साइड और सोल करते हैं, राइट हैंड साइड क्या बोल रही है, a plus b minus c, तो a plus b की वैल्यू यहां से निले रख देंगे हैं, ठीक है, चलो, बोलो क्या है a plus b की value 4 1 minus 1 4 1 minus 1 927 927 3 minus 1 4 3 minus 1 4 a plus b की value आगे minus c की value वोलों c की value ही रही 4 1 2 0 3 2 1 minus 2 3 ठीक है चलो लिखे देता हूं इसको एक बार तो क्या आएगा 4 minus 4 1 minus 1 minus 1 minus 2 फिर 9 minus 0 2 minus 3 7 minus 2 3 minus 1 बास एक जागे दान रखना है मानेस वन लिखेंगे minus sign और minus 2 ठीक है तो मैनेस की sign आएगे एक तो ये वाला ये के वाला ओलड़ी है जो ठीक है four minus 3 ठीक है चलो sond कर लेते हैं four minus 4 क्या होगा zero one minus 1 क्या होगा zero ठीक है फिर माइनस 1, माइनस 2 क्या होगा माइनस 3 9 माइनस 0 9, 2 माइनस 3 क्या होगा माइनस का 1, 7 माइनस 2 5, 3 माइनस 1 2, अब देखो यह क्या बनेगा, माइनस 1 और यह बन जाएगा, प्लस का 2 माइनस इंटो माइनस प्लस हो जाता है तो क्या बचेगा, 1 और 4-3 1 बचा ठीक है तो यह आगया अपना right hand side थोड़ा ध्यान से देखो A plus B minus C निगाला 0 0 0 sorry 0 0 minus 3 9 minus 15 2 211 अब निकालते हैं अपन फिर निकाला अपने A plus B minus C जो की right hand side है वो निकाला तो वो भी same है देखो दोनों में कोई भी difference नहीं है दोनों same है तो अपन क्या लिख सकते हैं की left hand side is equal to right hand side hence A plus B minus C is equal to A plus B minus C तो यह verify हो चुका है थैंक्स पर वोच्चिं दिस वीडियो इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लेस सब्सक्राइब दिस चैनल थैंक यू वेरी मच